तेज हर्याना की सब्वी वीडियो देखने और अपडेट रहने के लिए अभी सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकोन पर प्रेस करना ने भूलें नमस्कार तेज हर्याना पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और मैं राजिस्तान के चुनावी हाल पर हम चर्चा कर रहे हैं लगातार राजिस्तान में जो विधान सबा चुनाव का जैसी संखनात बचा है बजने के बाद अब जो चुनावी खाल चल चल है वो बहुत अब अपने उम्दा परदशन पर है क्योंकि राजिस्तान में दो घरानों के बीच में इस बार बड़ी टकर है क्योंकि एक तरफ कॉंग्रेस और एक तरफ बीजेपी है कॉंग्रेस में इस बार कॉंग्रेस को अपनी सता में दुबारा वापसी करने के लिए एक जद्दो चुनाब में दे दी है जहाँ पर पंजाब और हर्याना और दिल्ली में कबजा करने के बाद आबादमी पार्टी इस बार राजस्तान चुनाव में भी अपनी किसमत अज़वाने के लिए उतरी है हलांकि जहाँ पर केजरिबाल साहब नजर नहीं आले लेकिन कारेकरतों ने अपने लेवल पर अपने तरीके से सब कुछ तयार किया क्यों ना राजस्तान की नबज को टोटोला जाए यहां की लोगों के क्या राजस्तान के लोग समझते हैं क्योंकि इस बार राजस्तान की जनतावी विकल्प के तौर पर किसी तीसरी को तलासना चाहती है लेकिन आबादमी पार्टी इस बार किस तरीके से अपने आपको यहाँ पर आगे अपनी पेशी रखना चाहती है मेरे साथ संगरिया विधान सभा सीट से इस बार जो आबादमी पार्टी के केंडेट है शर्मा जी अडवोकेट उन्होंने अपना नामखन यहाँ से दर्ज किया वो हमार साथ है और राजिस्तान के संगरिया विधान सभा से जो यहाँ से इन चार्ज है विंदर जी चार वो भी हमारे साथ हैं सबसे पहले हमारे साथ शर्मा जी हैं सर आपने नामकन किया है आप क्या कहेंगे राजस्तान में पहली बार आम आदमी पार्टी अपना परदर्शन करने जा रही है और आपने संग्रिया को चुना है क्या संग्रिया के मुद्दे रहने में एक कांग्रेस कभी बीजेपी और तिसरा विकलब के रूप में हमारी जो पार्टी राधस्तान में इंटर हुई है तो यह संभवत्य डवलमेंट की राजनिती करेगी यहां जो भी डवलमेंट के कारे हैं वो उच्छ स्थर के कारे करेंगी जैसे दिल्ली मोडल जैसे आल में फेमस हो गया उसी दिल्ली को रोल मोडल अपनाते हुए यहां कारे करेगी इसी उदेश्ते से राधनिती के विकलब सवरूप यह पार्टी आई है और एल जी पहले बार डेवियू कर रहे हैं आप तो यहां से क्योंकि राजस्तान में पहले डेवियू आम आदमी पार् पहले तो हमें सम्मान की दस्टी से देखा जाता है जिससे हमारा सीना और भी गरव से महसूस करते हैं आम आदमी पार्टी को एक जेंटल पार्टी के रूप में देखा जाता है जेंटल के रूप में देखा जाता है और एक विकास की पार्टी के रूप में देखा जाता है इससे लोगों की पर्तिक्रिया हैं बहुत ही हमें बहुत ही सम्मान दे रहे हैं लोग संग्रिया विदान सभा के चेतर में जब भी हम कहीं जाते हैं अब कमपेनिंग के लिए और रात को दस दस वज़े तक पेदल डोर टोर करते हैं तो हमें बहुत अच्छा रिस्पॉंस पेजल का यहां पे और मीरा कॉलेज अपको लगता है आप भी इन सब मुद्दों को उठाने के लिए प्रयासरत हैं प्रयासरत किया जी हम तो इस मुद्दों को जो इसकी डेप्ट है ना गहराई से उसका अंकलन करते हो इसका हम राजस्तान की विदान सभा में इस से समंदी मुद्दा है यहां सिक्सा से समंदी मुद्दा है और जैसे बिजली पानी से समंदी मुद्दा है जो यहां के किसानों का मुद्दा है इसको हम विल्कुल कॉन्पिटेंटली विदान सभा में उठाएंगे यह मेरा मानना है तो सर आप क्या मानते हैं आपकी आप हो सकता कि आप मैं वकील होने के नाते आपका ये चैनल के दूसरी पार्टी ये नहीं समझले कि परचार परशार के लिए है बाकि मैं एक्चुली वास्ट विकता ये कहता हूं जहां में पबलीक में जाते हैं वो कहते हैं कि थोड़ी सी देरी होगी बट आप दुरस्त हैं इस बार शिकस्त दोनों पार्टी हों देगे ये मेरा पूरण विश्वाश है यहां से जो देख रहे हैं आदमी पार्टी के तरफ से परभारी है रविंदर चाहर जी है सर आपको पूरा जिम्मा दिया गया है संग्रिया विधान सभा का तो फिलहाल कैसे त्यारियों में पूर्ण रूप से शहक्री हैं और संग्रिया विधान सभा कि जो यह शपन गराम पंचायते हैं तेस संग्रिया से है और 26 यहां संग्रिया की 25 समीतिया है चपन की चपन में हम बहुत पहले जब यह लोग सवे हुए थे उस समय हम भर्मन कर चुके थे एक बाद दूसरा का ह हमारे यहां 80-82 लगबग गाउं हैं उन सब गाउं में हम भर्मन कर चुके हैं और हमारा जो है परतेग गाउं में अच्छा खासा यूवाओं का 18-35 बेरोजगार शिक्षित यूवाओं का जो है वो हमारे साथ आज भी खंदे से कंदा मिला करके और खड़ा है तो सर क्या लगता आपको राजस्तान में पहली बार इस बार आप चनोती दे रहे हैं आब आदमी पार्टी के तरप से क्या मुद्दे आपके जहन में आते हैं जो राजस्तान की जो रही दूसरी जो सरकारे वो उठा नहीं पाई लेकिन आब आदमी पार्टिय उनके स्टगर करने के लिए मदान में है एसा एसर जी का हम लोग जो थे राजनिति के नहीं थे हम लोग समाज सेवी थे और समाज सेवी लोग उसको इनकी लहरों से और से किसी से फरक नहीं पड़ता है वो अपना समाज के परती अपना दाईतव निवाते हुए अपना कारे करता रहता है हम जो बीच के जो लोग थे जो सत्ता और विवस्ता इनकी बदलने वाड़े थे उन लोगों ने क्या है इस बार मन बना लिया है और इस बार हम राजस्तान की मरुदरा के उपर हम हमारा पर्चम लहराएंगे बहुत बहुत शब्कावने सर, दन्यवाद आप सब कह साथ आपने देखा राजस्तान की मरुधरा में इस बार जो चुनावी बिशात बिची है वो सिर्फ कॉंग्रेस और बेजेपे की वीच में नहीं है क्योंकि अब दिल्ली से चली आब आदमी पार्टी ने राजस्तान का रुख भी अक्तियार किया है और ये तो भविश्य के गरब में चुपा है कि नतीजे क्या रहते हैं और आब आदमी पार्टी अपने चाप कैसे और कितनी छोड़ पाती है हर अपडेट के लिए आप बने रहे हैं तेज हरयाना के साथ अगर आप हमें यूटूब पर देख पारें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें आप हमें फेस्बुक और ट्विटर पर भी फोलो करें बहुत बहुत शुक्री आप सभी का